हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish dishaa satya ki raah।
नमस्कार, जय श्री कृष्णा, श्री राधे। बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आपके बेहद खास कार्यक्रम jyotish dishaa स्पेशल में। मैं हूं आपका दोस्त santosh santoshi और आज जो लेकर के हम विषय आए हैं ये है जनवरी दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार अट्ठारह, देखिए सत्रह का भी जुबान पर चढ़ा, जनवरी 2018 का पूरे महीने का राशिगत राशिफल। सबसे पहले हम बात करेंगे मेष से लेकर के कर्क वालों के लिए कि आपके लिए पूरा महीना कैसा बीतेगा। वैसे तो हमने हर प्रकार से जनवरी से दिसंबर तक का एक समराइज करके 15-20 मिनट का हमने वीडियो ब्लास्टिंग 2018 के नाम से बने प्लेलिस्ट में हमने पब्लिश कर दिया है, डाल दिया है। सबसे पहले हमने 2018 की सारी जानकारियों को वहाँ पर छापा हुआ है, डाला हुआ, लेकिन ये जो मंथली हम बताते हैं राशिफल, उसके लिए ये हम उपस्थित हुए हैं। तो आइए सबसे पहले बताते हैं अब हम मेष राशि वालों के लिए कि आपका जनवरी महीना कैसा बीतेगा। मेष राशि वालों के लिए जनवरी महीने की शुरुआत जो हो रही है वो दसम भाव में चंद्रमा से हो रही है, अर्थात मकर राशि में उस समय चंद्रमा रहेंगे जब जनवरी का उदय रहेगा। धनु लग्न रहेगा, लग्न में ही सूर्य बुध की उपस्थिति रहेगी। तो ये महीना आपके लिए कई प्रकार से ऐतिहासिक रहेगा, कई प्रकार से आपके लिए शुभता का पर्याय बनेगा। धन भी देगा, पद भी देगा, प्रतिष्ठा भी देगा, ऊंचाई भी देगा। लेकिन हाँ, इस बीच में आपको परिवार से दूर जाना पड़ सकता है। कई जगह बाहर देश की यात्राओं की भी संभावनाएं हैं। अगर आप भारतवर्ष में किसी इस प्रकार के ट्रांसफरेबल जॉब में हैं तो ट्रांसफ़र की संभावना प्रबल बन रही है। हो सकता है कि आपको बहुत कुछ जगहों पर कई जगह समझौता भी करना पड़े, लेकिन वो स्पेशली कार्य क्षेत्र में ही होगा। काम के मामले में मजबूत रहेंगे आप, हर प्रकार से धन लाभ भी आपको इसमें दिखेगा। यहाँ भाई बहनों के साथ थोड़ा सा विवाद विवादास्पद मुद्दा बन रहा है, कुछ विवाद की स्थिति पैदा हो सकती है भाई बहन के साथ, और कुछ पैसे आपके फंस सकते हैं कहीं पर। कोई आपका पैसा लेकर के भाग सकता है, किसी के साथ आपकी कुछ जो है नोक-झोंक की संभावना भी बन रही है। एक अननोन फियर भी आपको परेशान करेगा, एक अनजाना सा भय, डर भी परेशान करेगा। मिला जुला करके पूरी स्थिति बहुत अच्छी नहीं कही जा सकती है। धन छोड़कर, धन जब तक है तब तक तो स्थिति अच्छी है।
उपाय हमने ब्लास्टिंग 2018 में बताया है ना, वो उपाय चलता रहेगा पूरे वर्ष के लिए, उसको मैं बदलूंगा नहीं कि ये भी करो वो भी करो। वैसे भी तमाम सारे उपाय आप लोग करते रहते हैं, तो वो उपाय वहाँ से पिक कर लीजिएगा। ब्लास्टिंग 2018 में जो हमने राशिगत तरीके से बताया है, हर राशि के लिए पूरा वर्ष कैसा बीतेगा, उसमें हमने उपाय के लिए अलग से दिया क्या करें उपाय। वृषभ राशि, वृषभ राशि वालों के लिए ये स्थिति जो बन रही है, नवम भाव में चंद्रमा के बन रही है, तो कई प्रकार के धार्मिक यात्राएं आपके लिए जनवरी महीना करवाएगा। कई प्रकार से लाभ आपको देगा, कई प्रकार की ऊंचाइयां आपको छूने को मिलेगा। शुभता आपके चरणों की तरफ बढ़ती जाएगी। शुभता के लिए कहीं से भी आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। शुक्र आपकी राशि का स्वामी चूंकि दसम भाव में मंगल के साथ रहेगा, तो नई नौकरी के संकेत तो मिल रहे हैं, लेकिन जो पुरानी नौकरी आपकी थी उसमें कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। अचानक से आपके विरुद्ध कोई गुप्त षड्यंत्र कर सकता है, क्योंकि शुक्र, मंगल और केतु एक साथ बैठेंगे, तीनों ग्रहों की तिकड़ी रहेगी, जिसमें महिला मुख्य भूमिका निभाएगी। किसी महिला के कारण इस प्रकार की दिक्कत आ सकती है। महिला महिला के प्रति भी, महिला पुरुष के प्रति भी, महिला ही इसमें कारण बनेगी नौकरी अगर हाथ से जाती है। अचल संपत्तियों की प्राप्ति आपको खूब होगी, अचल संपत्तियां आपको बहुत मिलेंगी। अगर आप कहीं इन्वेस्ट करने के लिए प्लान किए थे तो बिल्कुल आपके लिए समय अनुकूल है, बिल्कुल आपके लिए एक शुभ टाइम आएगा। राशि का स्वामी शुक्र भी मजबूत स्थिति में है। कुछ वृषभ राशि वालों के लिए गुप्त संबंधों के उजागर होने का भी समय आ जाएगा, तो पति पत्नी के बीच एक टकराव की स्थिति किसी अन्य के प्रवेश के कारण आ सकती है। किसी अन्य के प्रवेश के कारण टकराव की स्थिति पैदा हो सकती है, जो कि बहुत खतरनाक लेवल तक जा सकती है। बहुत ध्यान देना है, बहुत सावधान रहना है। नए वाहन की प्राप्ति के संकेत बहुत प्यारे हैं। यहाँ पर भी शुभता आपको प्रकृति अपने आप दे रही है। चंद्रमा मकर राशि में रहने के कारण व्यापारिक दृष्टिकोण से भी यात्राएं हो सकती हैं और इस महीने में थोड़ा सा मानसिक रूप से आप परेशान और तनावग्रस्त रहेंगे।
चंद्रमा पर पूर्ण दृष्टि शनि की पड़ रही है, जो कि आपकी राशि को भी शनि जो है इसमें देखेगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको संभलना होगा और अपने आप को संभालना होगा। मंगल की महादशा में जनवरी महीना आरंभ हो रहा है, थोड़ा सा कुछ लड़ाई झगड़े की भी संभावना बन रही है। मिथुन राशि, चंद्रमा आपकी राशि में उपस्थित, शनि सूर्य और शुक्र से दृष्टिगत संबंध बना रहा है। ये तीनों ग्रहों की दृष्टियां आपको नए नौकरी की तरफ, नए व्यापार की तरफ लेके जा रही हैं। धन बल से आप बहुत मजबूत रहेंगे। माता पिता के स्वास्थ्य पर थोड़ा सा खर्च हो सकता है। प्रेम संबंधों की बाढ़ सी आ जाएगी। एक ब्रेकअप हुआ, एक प्रपोजल आया, एक प्रपोजल आया, उसको ठुकराया, दूसरा आया, उसको ठुकराया, तीसरा आया। इस प्रकार की स्थितियां आएंगी कि व्यक्तिगत जीवन आपका प्रभावित होने लग जाएगा और शिक्षा से भी आपका ध्यान भटकेगा, हटेगा। बहुत सारे कार्य एक साथ आपकी तरफ बढ़ने लग जाएंगे। बहुत सारे कार्य एक साथ, आप पर एक अलग तरह का दबाव पड़ेगा। आप एक अलग तरह के दबाव में खुद को ग्रस्त पाएंगे, त्रस्त पाएंगे। महिलाओं के प्रति आपका व्यवहार थोड़ा सा उदासीन हो सकता है। शिक्षा प्रभावित हो सकती है। कुटुंब में वैमनस्य की स्थिति आ सकती है। कुटुंब में बिखराव की स्थिति आ सकती है। कुटुंब में परेशानी की स्थिति आ सकती है। किसी पुराने मित्र से भेंट वार्ता की संभावना है। किसी पुराने मित्र के साथ कुछ संबंधों को प्रगाढ़ करने का एक मौका है। एक नायाब प्रयास होगा आपका। पश्चिम और उत्तर दिशा से कोई उन्नतिदायक समाचार आपका इंतजार करेगा, आपके लिए शुभ होगा। पश्चिम और उत्तर दिशा से ये सारी चीजें आपके लिए बहुत पॉजिटिव रहेंगी। एक और प्रभाव आप पर पड़ेगा, अगर आप राजनीतिक और फिल्मी दुनिया आदि के इस प्रकार से पब्लिक डोमेन वाले क्षेत्र से हैं कहीं और आपकी राशि मिथुन है, तो समझ लीजिएगा कि जनवरी में कुछ बहुत अच्छा, बहुत यूनिक, बहुत स्पेशल होगा, जो कि आपके कैरियर के लिए बहुत प्लस साबित होगा, बहुत सकारात्मक साबित होगा, बहुत लाभदायक साबित होगा। ये सारी स्थितियां आपके लिए बहुत पॉजिटिव रहेंगी।
बढ़ेंगे आगे और अब बताते हैं हम कर्क राशि वालों के लिए कि पूरा जनवरी 2018 का आपके लिए क्या सौगात देगा, क्या आपके लिए लेकर के आ रहा है। कर्क राशि वालों के लिए बाहरी लोगों से थोड़ा सा मनमुटाव की स्थिति आएगी। जो बाहरी संबंध आपके हैं वो आपके लिए घातक साबित होंगे। बाहरी लोग आपको चीट करने के लिए सोचेंगे, आपका धन हड़पने के लिए सोचेंगे, आपके लिए संपदा के निमित्त थोड़ा सा स्थिति यहाँ पर खराब रहेगा। धन बल से आप मजबूत रहेंगे। पैतृक संपत्तियां जो विवादों में थी उनको सुलझाने का एक बहुत अच्छा मौका रहेगा कर्क राशि वालों के लिए। विदेश जाने के लिए विचार किए थे तो उसके लिए भी बहुत अच्छा मौका इस महीने में आपको प्रकृति दे रही है। एक और बहुत अच्छा मौका आपको मिलेगा, गुप्त शत्रु जितने भी आपके हैं वो सब इसी महीने, मतलब जनवरी महीने में आप उन पर हावी हो सकते हैं, आप उनको दमित कर सकते हैं, उनका दमन कर सकते हैं, उन पर आप डोमिनेट कर सकते हैं। और क्या चाहिए, बहुत मजबूत योग आपके लिए इंतज़ार कर रहा है। कर्क राशि वालों के लिए बाकी अन्य प्रकार से कोई दोष नहीं रहेगा, हर प्रकार की शुभता आपके साथ जुड़ी रहेगी, हर प्रकार से चमकते रहेंगे आप, हंसते रहेंगे। बाकी राशि वालों के लिए थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा। दूसरी वीडियो में मैं बताऊंगा आपको कि सिंह राशि से लेकर के और फिर मीन राशि तक वालों के लिए जनवरी 18 कैसा बीतेगा। फिलहाल के लिए मैं अनुमति दीजिएगा। मेष से लेकर कर्क वाले अगर आप उपाय करना चाहते हैं, प्रयोग करना चाहते हैं महीने को अच्छा करने के लिए, तो देखिएगा हमारा प्लेलिस्ट ब्लास्टिंग 2018 रेमेडी सेगमेंट। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद मिलने के लिए। नंबर्स आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं। आप लोग लाइव शो में बार बार पूछते हैं कि मिलने के लिए क्या करें, कहाँ नंबर चलता है नीचे, आप वीडियो देखिए ना, आप चैट देख रहे हैं, आप हमसे चैट करते हैं तो वीडियो के नीचे जो नंबर चलता है उस पर आप ध्यान नहीं देते। मैं फिर बता दूं, निःशुल्क सेवा मैं नहीं देता हूं, हम फीस लेते हैं उसके बाद ही देते हैं। निःशुल्क सेवा के रूप में जो हम उपाय बताते हैं, ये सारी चीज़ें बताते हैं, ये हमारे लिए निःशुल्क है, जिसका शुल्क हमें यूट्यूब देता है। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
आचार्य संतोषी जी के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है।
अधिक जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.